नुश्कार मैं हूँ साक्षी बिहारी निउस में आपका स्वागत है खबरों के उत बढ़ने से पहले अब एक नज़र सुर्कियों पर बिहार में मतस्य पालन के लिए 70 प्रतिशत तक का मिलेगा अनुदान भाड़ी विरोत के बावजूदास से सक्षमता परिक्षा शुरू PMCH में A&M और J&M के सत्रों में नामंकन परहटी रोक मुझवरपूर के लीची की विदेशों में भी बढ़ी डिमांड चैन्नी सुपर किंग्स के खिलारी ने IPL से पहले जड़ा शतक इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से बिहार में मतस्य पालन के लिए 70% तक का मिलेगा अनुदान कम लागत और कम छेतर में मशली पालन कमाई का एक अच्छा जड़िया बन चुका है आपको बता दे कि एक ही तहलाब में कई प्रकार की मशली का उत्पादन हो रहा है और सरकार की ओर से भी मशली बालन के लिए मदद की जा रही है किसानों को अनुदान दिया जा रहा है और इसका दाइरा बढ़ा कर 50-70% तक कर दिया गया इसके लिए किसानों को मतस्य विबाग की वेबसाइट पर जाकर निबंदन करवाना होगा और 29 फरवरी तक इसे करवाना अनिवार है इसके लिए आधारकाद बैक पास्बूक की फोटो कॉपी और मुबाइल नंबर की जोरत परेगी ऑनलाइन आविदन के लिए किसानों के पास आधारकाद शपत, पत्र, सहमती, पत्र और जमीन से सम्बंदित कागच का होना जरूरी है भाड़ी विरोत के बाउजूद आज से सक्षमता परिक्षा शुरू बिहार विद्याले परिक्षा समीती ने सक्षमता परिक्षा की तारीकों में बदलाओ किया और इस परिक्षा का आयोजन अब 26 मार्च से 6 मार्च तक होगा आपको बता दे कि आज से सक्षमता परिक्षा शुडू हो गई है और पहले 13 मार्च तक सक्षमता परिक्षा का आयोजन किया जाना था लेकिन अब ये 6 मार्च तक के लिए होगा और इंटर परिक्षा के कौपी के मुल्यांकन की वज़े से भी हार बूर्ड ने ये फैसला लि नौजिलों के 32 केंध्रों पर सक्षमता परिक्षा ली जा रही है इसमें देरी से आने पर एंटरी नहीं मिल रही है BPSC SI PARISH के लिखित परिक्षा के सवाल रहे आसान बिहार पुलिस में S.I. भट्टी के लिए लिखित परिक्षा हुई और इसके सवाल असान रहे बताया जो रहा है कि हिंदी की सवाल समानने थे वहीं दूसरी पाली में S.C.E.R.T. N.C.E.R.T. के दस्वी अस्तर के प्रशन पूछे गए जबकि गनित के सवाल समाने अस्तर के थे परिक्षा में करपुरी ठाकूर से सम्मन्दित प्रशन आये थे परिक्षा में अभियर्थियों की उपस्तित 95 प्रतीशत रही आपको बता दे कि पटना में 36 परिक्षा के इंद्रों पर लिखित परिक्षा का आयो जन हुआ यहां कुल 1275 सीटों पर परिक्षा हुई और परिक्षा में 25405 अभियर्थी शामिल हुए जानकारी के अनुसार सभी किंद्रों पर शांतिपुर्ण परिक्षा हुई वहीं समाने हिंदी की परिक्षा में एक संदिग्द की पहचान की गई है भागलपूर में हवाई सेवा की शुडवात के लिए डियम को सौपी गई जमीन की रिपोर्ट भागलपूर में हवाई सेवा की शुडवात की पहल अपतेज हो चुकी है ऐसी करी में डियम को एडियम ने जमीन की रिपोर्ट सौप दी जलादिकारी ने जमीन चर्ण को लेकर गोपाडी में गौशाला के 475 एकर जमीन की रिपोर्ट को बढ़ा दिया आपको बता दी कि भागलपूर में एरपोर्ट के बन जाने से यहां के लोगों को काफी फाइदा मिलने वाला है इससे यहां के कतर्णी धान और जड़दालू आम को विदेशियों तक पहुँचाया जाएगा और इसके साथ ही पडियचन को भी बढ़ावा मिलेगा मालूमों के भागलपूर में हवाई अड़ी की शुरुआत के लिए सांसत से लेकर विधायकों ने पहल किया विधायक अजीत शर्मा ने कहा है कि यहां के सिल्फ को विदेशियों तक पहुचाने के लिए एरपोर्ट की ज़रूरत है इससे लोगों के लिए रोजगार के अफसर भी बढ़ेंगे PMCH में A&M और J&M के सत्रों में नामंकन पर हटी रोक PMCH में A&M और J&M के दोनों सत्रों में नामंकन पर रोक हटा दी गई है आपको बता दे कि संस्थान के उन्यन और नए निर्वान काम को देखते वे नॉमिनेशन की प्रक्रिया पर रोक लगाई गई थी इससे अब हटाया गया है सरकार की सादेश के बाद सेक्शन 172324 में नामंकन को लेकर छात्रों चात्राई अपनी पढ़ाई को पूरी कर सकेंगे स्वास्त विबाग के पुर्व में जारी किये गए आदेश को हटाया गया इसके बाद अब नया आदेश जारी हुआ है मालूमों कि पीम सीच को विश्व अस्तरी अस्पिताल बनाया जा रहा है और यहां अस्पिताल के उनियन का काम जारी है इसा देखते वें बिते साल 21 जन्वरी को साथरे 2022-24 और साल 2024-25 में एनम और जीनम के कोर्स में दाखिले पर रोग थी गांधी मैदान में सौधेशी प्रोड़क्ट का मेला लगा गया है यहां पर आम लोगों के लिए 20 रुपे से लेकर 50,000 रुपे तक का समान मिल रहा है यह मेला 10 माज तक चलेगा यहां कई लोग समान को खरीदने के लिए पहुँच रहे है लोगों के बीश मेला का क्रेज देखने को मिल रहा है, खाने पीने से लेकर मेले में लोगों के मनरंजन की व्यवस्ता है मेले में कई स्टॉल लगा गए है, यहां भधोई का कारपेट सारनपूर का फरनीचर से लेकर असम के बास से बने हुए समान बिक रही है वहीं कलकत्ता का जूट बैक लोगों के बीज आकरशन का केंद्र बना हुआ है, बच्चों बुजूर्गों से लेकर महिलाओं के लिए बाजार में समान उपलब्द है मुझह अपरपूर के लीची की विदेशों में बढ़ी डिमांड बिहार के मुझह अपरपूर के लीची की खारी देशों में डिमांड बढ़ गई है, यहां से लीची की मांग इस बार दोगनी है पंद्रा माश को धुनिया के सबसे बड़े लूलू मॉल के प्रतिनी दी दीपक मिश्रा मुझह परपूर पहुचंगे वो लीची उतपादकों के लीची का करार करेंगे, यहां के उतपादक मॉल के इस पहल से काफ़े उतसाहित नजर आ रहे हैं, जानकारी के नजार साल 2023 में पहले बार मुझह परपूर की लीची को खारी देशों में भेजा गया, और ट्रायल के तौर पर पहले 1000 किलो लीची को भेजा गया और इसके बाद हर दिन यहां से लीची क्या पूर्ती हो रही है, बनारस में लीची को भेजने के बाद यहां से खारी देशों में इसे भेजा जाता था, वहीं 22 मैं से विदेशों में लीची को भीजा जाएगा, कैमूर हाथ से पर मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने दुख जताया है दरसल यहां मोहनिया थाना श्रीत्र के देवकली गाउं के पास जीटी रोड में एक ट्रक जीप और मोटर साइकल के भी जोड़ा टकर हो गई इसमें नौ लोगों की जान चली गई मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने शोक में लिप्त लोगों के प्रती सम्वीदना व्यक्त की साथी घाय लोगों के इलाज के लिए उचित सुविधा मुहया कराने की बात कही जिला प्रशासन के वरिस्त अधिकारी घटनास्थल पर पहुचे या घटनास्थल का निरक्षिन हुआ बताया ज़ा रहा है कि नियंद्रन खूने की वज़े से हाथसा हुआ इसके बाद ट्रक चालक मौके से फरार हो गया कटिहार में भाडी मात्रा में शराब बढ़ामद दो तसकर गिरफतार बिहार के कर्टी हार जले में भारी मात्रा में शराब की बरामदगी हुई बिहार पुलीस और उत्पाद विभाग की टीम लगतार शराब के खिलाफ कारवाई कर रही है जले के प्रानपूर ठानच्छेत्र के जहतिया गाउं के पास से 600 बियर के केन और 120 विदेसी शराब के बुतल की बरामदगी हुई और इसके साथ ही दो तसकरों को गिरफतार के आपको बता देगी पंगाल के मालदा से शराब के खेप को सबजी से लदी हुई पीक अप वहन में लाया जा रहा था और इसके बाद इसे सहरसा पहुचाना था लेकिन गुप्त सूशना के अधार पर पुलीस ने कारवाई की वहीं लोगसबा चुनाओ और हूली को देखते वे पुलीस का अभियान जारी रहेगा चुनाओ की तयारियों को लेकर मार्श में महागरबंदन और NDA इस दिन करेगी शक्ती प्रदर्शन लोगसबा चुनाओ की तारीक की अभी तक आधीकारिक तोर पर गोशना नहीं हुई है लेकिन फिर भी राजनीतिक दलों से लेकर चुनाओ आयोग सब इस की तयारियों में जुटे हैं इसी करी में बिहार के मद्दाताओं को अपने खेमे में करने की लिए रक्षा मंत्री ग्री मंत्री और प्रधान मंत्री बिहार दोरे पर आने वाले हैं आपको बता दें कि पीम मोदी दो मार्च को बिहार के और अंगाबाद में आएंगे और उमीद है कि इसे दिन पीम नरेंद्र मोदी बेगु सराय में भी अपना कारिक्रम करेंगे। वहीं बिहार में दूसरी तरफ और विपक्षी पाठी भी भजबूती से बिहार में अंगे का सामना करने की तैयारी कर रही है। तेजस्वी यादव भी जनविश्वास याद्रा पर निकल चुके हैं इसे करी में तीन मार्श को पटना की गांधी मिदान में जनविश्वास याद्रा की महा रैली होने वाली है और इस रैली में राज़त के साथ साथ कॉंग्रेस और भाकपा के नीता भी शामल होंगे। तेजस्वी यादव ने मौका देने पर बिहार के भविश्व को सवारने का किया वादा। और पहले बिहार में रोजगार चुनाओ का मुद्दा नहीं था लेकिन साल 2020 के विदान सबा चुनाओ में आज जेडी ने इसे चुनाओ भी मुद्दा बनाया और इसके साथी दसलाख लोगों को रोजगार देने का वादा किया लेकिन धोके बाजी करके कई उमिदवारों को हड़ाया गया लोगसपशिनौ को लेकर बिहार बीचेपी ने मुकतार अबास नकवी को दिजिम्मेदारी लोगसपशिनौ की तियारी में बिहार बीजेपी चुटी अ कर्रिमे पार्टि अप क्लीन स्विप की उजवना त्यार कर रिया है सिमांचल शेत्र को साथने के ल बुक्तार अब्बास के कंदे पर है 26 फरवडिकों किसंगंज में इनका कारिकरम तै है और उसके बाद 27 फरवडिकों कचिहार में चार लोकसबा छेतर के पदाधिकारी के साथ ये बैठ अप करेंगे प्रशांत किशोर ने नितीश कुमार के एंडिये में शामिल होने का बताय थे उन्हें तोड़ने का कारण है कि विपक्ष को एक साइकलोजिकल जटका लगे लेकिन इतीश कुमार के एंडिये में शामिल होने से भाजपा को कोई फाइदा नहीं होगा क्योंकि उनका अपना कोई वोट बैंक ही नहीं है प्रशांत किसोर ने कहा कि इस कारण से बीजे पक्ष तेजश्वी यादब पर हमला बोला है उन्होंने कहा है कि तेजश्वी यादब को ये पता होना चाहिए कि उनके मादा पिता ने बिहार पर 15 साल तक राज़ किया और राज़ के इस दुरदर्शा का कारण वही है समराठ चौदरी ने कहा कि राज़त का मतलब है कि लड़े की अच्छा लेकिन दो दो लाख वोट से हारेगी राज़त नेता कह रहे है कि पार्टी उनके बाप की है उनके पिता कहते दे कि पार्टी माई की है सही बात ये है कि राज़त माई और बाप की पार्टी है लेकिन NDA के लिए जनता ही मा और बाप है भाशपा में कल कौन किसकी जगह आएगा ये कोई नहीं जानता है लेकिन राज़त में लालो प्रशाद यादव ने अपनी पत्नी को गद्धी पर बैठा दिया इसके बाद अपने बेटे को उपमुखी मंत्री बनाया चेने सुपर किंग्स के खिलारी ने IPL से पहले जरा शतक चेने सुपर किंग्स के बल्लेबाज समीर रिजवी ने IPL दो हज़ार चौबस के पहले अपने टॉप फर्म हासल किया उत्र प्रिदिश के खिलारी ने कानपूर में सौरास्ट के खिलाफ सीके नाइडू ट्रॉफी में शानदार शतक जरा उत्र प्रिदिश और सौरास्ट के 20 अंडर 23 डूनामें इनके क्वाटर फार्नल में रिजवी ने 117 बॉल में 134 रन बनाया इस खेल में सौरास्ट ने टॉस जीत कर पहले गींदबाजी का फैसला किया और इसके बाद रिजवी ने बल लिबाजी के दौरान शानदार शतक लगाया इनके शतक के कारण यूपी की टीम ने पहले देन 5 पकेट खो कर 426 रन अपने नाम किया बीते दिन हमारे द्वारा पूचे के सवाल का आप लोग में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्षिन बॉक्स में लिख कर दिया है जिन्होंने हमारे द्वारा पुछे के सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है प्रभाकर कुश्वाहा, पवन सिंग, संजीव कुमार, चंदॉल कुमार, रवी कुमार, राम, अमरेंद्र अमर, परवीज, आलम, गुवनर शर्मा, छोटू राजा, सोनु कुमार, पास्वान, इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर, आज का हमारा सवाल है क्या आप प्रशान के शोर के बयान से सहमत है कि नितीश कुमार के एंडिये में शामिल होने से कोई फाइदा नहीं मिलेगा, आप अपना चवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहारी न्यूस और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चानल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेस्बुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं पनिवाद